सब्सक्राइब करें जुम्मा किचिन को और बैल आइकन को दबाएं ताके हमारी लेटिस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले फ्री में पहुंचेंग हेलो फ्रेंड्स वेलकम टु जुम्मा किचिन आज हम अपने किचिन में बनाने जा रहे हैं एक स्वीड डिश और उसका नाम है मखाने की खीर ये खीर बहुत ही हल्दी होती है और ट्रेडिशनल जो चावल वगरा की खीर होती है उसकी तरह ये बहुत ज्यादा टाइम नहीं लेती पकने में तो इसको बनाना बहुत आसान है तो आईए हम इंग्रेडियन्स देख लेते हैं तो ये मैंने दो कप मखाने लिए है ये देखिए इस तरह के फुले-फुले मखाने है ये और वन थर्ड कप मैंने चीनी लिए यानि एक चुथाई कप से ज्यादा और आधा कप से कम वैसे चीनी आपफे टेस्ट के कोढopersने करसकते हैं एक चुटकी मैंने लिया है इलाइची από पैउडर थोड़े से मैंने इए ये स्भक्राइब निरने तो यह स्केटर नाषम स ऐसे लिए निरया, यह आप घाता हैं出來, तो यह स्किप तो निरने टावरिक। एक लीटर मेंने फुल फैट दूद लिया है और उसे में बॉइल कर रहे हैं तो ये फुल फैट दूद है कोई भी खीर या हम स्वीड डिश बनाएं तो कोशिश करनी चाहिए कि दूद अच्छी कॉलिटी का हो फुल फैट हो तो दूद में बॉइल आ गया है अब मैं इसको लो फ्लेम पर इतना पकाऊंगी कि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए तो अब हम मखानों को रोस्ट करेंगे फ्राय नहीं करेंगे तो एक नॉन स्टिक के पैन के अंदर मैंने दो टेबल स्पून प्योड़दे सी घी लिया है और उसके अंदर मैं डालूंगी मखाने और हम ऐसे भूनेंगे कि ये जो हैं बहुत अच्छे कुरकुरे हो जाए और इन पर हलका सा लाइट गोल्डन कलर भी आ जाए तो मखानों को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर बिल्कुल चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इन में से अच्छी सी कुरकुरी इन पर अच्छा सा लाइट गोल्डन कलर भी आ गया है और कितनी अच्छी इन में से क्रिस्प्रिस्प आवाज भी आ रही है अब मैं अपनी गैस को बंद कर देती हूँ और इनको एक बोल में निकालके थोड़ा सा ठंडा कर लेती हूँ ठंडे होने के बाद मखाने और फी में दिबे लग जाएगा तो यह मैंने कुछ मखाने ऐसी ही निकाल दिये हैं इनको मैं क्रश नहीं कर रही हूँ बाकी के मखानों को मैं हलका सा क्रश करूँगी बहुत ज्यादा नहीं करूँगी आप चाहें तो किसी भारिक चीज से इसको तोड़ सकते हैं बस मैं हलका कर तो यह देखिए मैंने मखानों को दरतरा सा पीस लिया है कुछ मखाने इसमें थोड़े कम तोटे हुए हैं बाकी के तोट गए हैं तो दूद हमारा अच्छी से बॉइल हो गया है थोड़ा सा गाड़ा भी हो गया है अब हम डालेंगे इसके अंदर यह मखाने इसको पकने म नहीं लगेगा मखानों को हम पांच मिनिट लो फ्लेम पर पका लेंगे इससे जाद हम नहीं पकाएंगे क्योंकि यह अल्रेडी बहुत अच्छे से रोस्ट हुए हैं और हमें सिर्फ दूद को थोड़ा सा गाड़ा करना है खीर को पकते हुए पांच मिनिट हो गए हैं यह थोड़ी थीक भी होने लगी है यह रखने के बार जब थोड़ी से धंदी हो जाती है तब और ज्यादा थीक हो जाती है तो आप मैं डालूंगी इसके अंदर इलाईची का पाउडर और यह सैफ्रण यानि केसर मिक्स करूंगी और साथ ही सek चीनी आप अपने टेस्ट के कोडिंग ले सकते हैं, मिक्स करूंगी चीनी मिक्स हो गई है, आप चाहें तो इस स्टेज पर इसका मीठा चक सकते हैं अब मैं डालूंगी इसके अदर ड्राय फ्रोट्स, यह मैं डाल रहे हूं काजू, थोड़े से मैं गार्नेशिंग के लिए बचालूंगी, यह मैं इसलिए डाल रहे हूं पहले से, ताकि यह थोड़े से सॉफ्ट हो जाए, वरना आप इनको ड्राय रोस्ट करके या फिर काज चाहिए आप मैं इसे इतना पकाऊंगी, के यह थोड़ी सी गारी हो जए । मक्राणे की खीर हमारी तैयार हो गई है यह काफी थ कवर्चाँ भी हो गई है आप हम अपनी गयास को बन कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंड़ होने थेए तो खीर हमारी थोड़ी सी ठंडी हो गई है और ये देखी कितनी ठीक भी हो गई है अब हम इसको गार्निश करते हैं इसते राजू और बादाम के साथ और साथ ही में हमगा देते हैं ये फ्राइड मखाने ताके पता चले कि ये मखाने की खीर है तो तयार है हमारी मखाने की खीर कितनी खुबसूरत नजर आ रही है कितनी आसानी से बन गई है और कितनी जटपट बन गई है तो एक बार आप ये रेषिपी जरूर ट्राइ कीजगा और अगर आपको मेरे रेषिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजे चैनल को भी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो इसे सबस्क्राइब करना बिल्कूल न भूलियगा अलापीज